मेरे YouTube परिवार को मेरा सादर नमस्कार। बहुत समय बाद हम आए हैं, अच्छी वेकेशन हमने बनाई है। हमारा लास्ट ईयर का बोर्ड का रिजल्ट धमाकेदार रहा है। हम जिस शहर में रहते हैं, सूरत शहर में, उनके दो तीन स्कूल्स में हमारे सारे बच्चों ने टॉप किया है। हमारा हाईएस्ट परसेंटेज गया है 97%। आपकी बार सच्ची सच्ची बताऊं तो छह टॉपर्स, छह की छह गर्ल्स है जो हमारे फर्स्ट सिक्स टॉपर्स है। लड़कियां बहुत मेहनत करती है, मानना पड़े। तो चलिए वापस आपके लिए हम यूट्यूब पे आ गए हैं। आज हम लोग अकाउंट स्टार्ट कर रहे हैं। Accounts का सबसे पहला चैप्टर है Introduction to partnership. उसके कुछ लेक्चर्स हम लोग यूट्यूब पे लेके आएंगे। बट जैसे कि मैंने आपको कहा था, यूट्यूब पे लेक्चर्स आपके लिए लगातार रहेंगे, रोज रहेंगे, रेगुलर रहेंगे। बट अगर आपको अगर हमारे लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है तो मैंने पिछले वीडियो में सारी डिटेल्स बता दी है। आप हमारे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, आपको बाकी सारी डिटेल्स हम आपको इंस्टाग्राम पे प्रोवाइड कर देंगे कि लाइव क्लासेस किस तरह से चल रही है और उसको आपको ज्वाइन करने का तरीका क्या है। चलिए तो आज स्टार्ट करेंगे हमारा सबसे पहला चैप्टर जिसका नाम है Introduction to partnership. चलो, so today we are going to start with the chapter. The name of the chapter is all about introduction to partnership. ठीक है, अब जैसे कि हम ऑलरेडी Accounts पढ़ चुके हैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड के अंदर में, इलेवेंथ स्टैंडर्ड के अंदर में हम देख चुके हैं कि Accounts के बेसिक फॉर्मेट्स क्या होते हैं। इलेवेंथ में हमने जो Accounts पढ़ा था वो सारा का सारा Accounts होता है सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए, और आज हम जो Accounts पढ़ने जा रहे हैं वो सारा Accounts होने वाला है partnership के लिए। तो पहले समझते हैं partnership क्या होता है, तो ध्यान से सुनना। Partnership का बेसिक मीनिंग क्या होता है। सो, partnership को partnership कहलाने के लिए पांच चीजों का होना बहुत जरूरी है। किन चीजों का होना जरूरी है? फाइव बेसिक चीजों का होना बहुत जरूरी है। Starting with the very first one, सबसे पहला टू और मोर देन टू पर्सन, दूसरा लीगल बिजनेस, तीसरा प्रॉफिट मोटिव, चौथा म्यूचुअल एजेंसी एंड पांचवा अनलिमिटेड लायबिलिटी। ये पांच चीजें होगी तो ही उसे partnership माना जाता है, वरना उसे partnership माना जाता नहीं है। सो, पांच चीजों में क्या क्या वापस से समझते। सबसे पहले मैंने क्या कहा, टू और मोर देन टू पर्सन, दो या दो से ज्यादा लोग। दूसरा मैंने कहा लीगल बिजनेस, आपका बिजनेस लीगल होना चाहिए। अगर इलीगल बिजनेस होगा तो उसे कभी भी partnership माना जाता नहीं है। सिंपल सी बात है, दो या दो से ज्यादा लोग चाहिए क्योंकि अकेला आदमी कभी भी खुद के साथ partnership कर सकता नहीं है। तो हमारा मेन टास्क रहेगा, हमें दो या दो से ज्यादा लोग चाहिए ही चाहिए। बिजनेस लीगल होना चाहिए। अगर हमने किसी भी इलीगल पर्पस के लिए बिजनेस किया है तो उसे partnership माना जाता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बिजनेस कर रहे हो गैम्बलिंग के लिए, जुए खेलने के लिए, प्रोस्टिट्यूशन या ड्रग्स वगैरह का या स्मगलिंग वगैरह का, तो उन सब बिजनेस के लिए अगर कोई एग्रीमेंट बनाया जाएगा उसे partnership माना जाएगा नहीं। तीसरा, आपके बिजनेस में हमेशा आपका मोटिव होना चाहिए पैसे कमाने का, मतलब प्रॉफिट मोटिव का होना बहुत जरूरी है। अगर आपका मोटिव पैसे कमाने का नहीं है तो उसे कभी भी partnership माना जाता नहीं है। मतलब अगर आपका मोटिव है चैरिटी, आपका मोटिव है डोनेशन, आपका मोटिव है लव, अफेक्शन, केयर, कोई भी पर्पस हो, बट अगर पैसे कमाने का मोटिव नहीं है तो उसे partnership माना जाएगा नहीं। नेक्स्ट होता है म्यूचुअल एजेंसी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट इनफैक्ट यही है। म्यूचुअल एजेंसी का मतलब होता है one for all and all for one. एक पार्टनर सबके लिए काम कर रहा है और सब पार्टनर किसी एक के लिए काम कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल तीन Partners है, पार्टनर ए, पार्टनर बी और पार्टनर सी, तीन Partners है। अब अगर पार्टनर ए अगर कुछ काम कर रहा है जिससे बिजनेस को फायदा हो रहा है तो वो फायदा बाकी दोनों Partners को भी मिलने वाला है। पार्टनर बी अगर कोई काम कर रहा है जिससे बिजनेस को नुकसान हो रहा है तो वो नुकसान बाकी सारे Partners को भी बेयर करना पड़ेगा ही पड़ेगा, राइट। वैसे ही तो ए के काम का बेनिफिट इन दोनों को मिलेगा और इन दोनों के काम का बेनिफिट ए को मिलेगा। That is one for all and all for one, उसे कहा जाता है partnership. क्या कहा जाएगा उसे? Partnership. इसके बाद में लास्ट आता है अनलिमिटेड लायबिलिटी। क्या आ गया लास्ट? अनलिमिटेड लायबिलिटी। मतलब यहाँ पे पार्टनर की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। मतलब अगर बिजनेस में नुकसान हुआ तो Partners का पर्सनल एसेट तक बिक सकता है। बिजनेस के पेमेंट को चुकाने के लिए Partners को अपनी पर्सनल एसेट्स, पर्सनल लायबिलिटी को भी पूरा करना पड़ेगा। मतलब अगर बिजनेस के लॉसेस हो गए तो पार्टनर के घर का टीवी, फ्रिज सब बिक जाएगा बिजनेस के एसेट्स को, बिजनेस की लायबिलिटीज को चुकाने के लिए। सो ये पांच चीजों का होना बहुत जरूरी है। अगर ये पांच चीजें होगी तो ही उसे partnership कहा जाएगा। एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, पांच बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या है। सबसे पहला टू और मोर देन टू पर्संस, दूसरा लीगल बिजनेस, तीसरा प्रॉफिट मोटिव, चौथा म्यूचुअल एजेंसी एंड आखिरी है अनलिमिटेड लायबिलिटी। चेक कर बराबर दिख रहा है वहां से? सो ये पांच चीजों का होना बहुत बहुत जरूरी है अगर हम चाहते हैं कि हमारे बिजनेस को partnership बिजनेस कहा जाए, अगर हम चाहते हैं हमारे बिजनेस को partnership बिजनेस माना जाए, तो partnership कहलाने के लिए चार चीजों का क्या जरूरी हो गया? These are basic identity, या इनको बोल सकते हैं basic characteristics of a partnership firm. याद रहेगा? चलिए बढ़िया। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं कि partnership के लिए हमारा सबसे पहला काम है partnership को रजिस्टर करना। हमारा सबसे पहला काम है partnership को रजिस्टर करना। तो उसके लिए हम बनाते हैं Partnership deed क्या बनाते हैं दोस्त? हम बनाते हैं partnership डीड। Partnership डीड बनाते हैं जिससे हम partnership फर्म को रजिस्टर कर सके। अब ये partnership डीड क्या होती है? ये फर्म को रजिस्टर करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट होता है। इस डीड के अंदर Partners अपने सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस डाल देते हैं कि कौन-कौन पार्टनर बनेंगे, पार्टनर का एज क्या है, पार्टनर की एक्सपीरियंस क्या है, पार्टनर क्या कहां रहता है, उसके क्वालिफिकेशंस क्या है, एडमिशन पे क्या होगा, रिटायरमेंट पे क्या होगा, डेथ पे क्या होगा, डिसोल्यूशन पे क्या होगा, सैलरी कितनी होगी, कमीशन कितना होगा, बोनस कितना होगा, रेम्यूनरेशन कितना होगा, हर चीज यहां पे लिखी रहती है, उसे कहा जाता है partnership deed. So partnership deed is a contract. अच्छे से याद कर लेना इसको। Partnership deed is a contract, एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट होता है बिटवीन Partners, Partners के बीच का एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसे partnership डीड कहा जाता है। याद रहेगा। सो partnership डीड क्या हो गई? Partnership डीड मतलब एक written contract between the Partners, जिसके अंदर Partners के बीच के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे जाते हैं। अब सपोज कर लेते हैं कोई पार्टनर के बीच में एक डीड नहीं बनी, मतलब there is no partnership deed, partnership deed नहीं है, तो क्या होगा? तो भैया उनको फॉलो करना पड़ता है टेबल ए, और टेबल ए में दिए हुए हैं पांच डिफॉल्ट प्रोविजन जो आपको मानने पड़ते हैं। प्रोविजन नंबर वन, अगर डीड नहीं है तो प्रॉफिट एंड लॉस हमेशा इक्वली शेयर होगा। अगर डीड नहीं है तो profit and loss equally share होगा। अगर डीड नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देंगे और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी नहीं लेंगे। अगर partnership डीड नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना नहीं है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लेना नहीं है। सेम वे अगर डीड नहीं है तो सैलरी नहीं, कमीशन नहीं, बोनस नहीं, रेम्यूनरेशन नहीं। अगर partnership डीड नहीं है तो ना हम सैलरी देंगे, ना हम कमीशन देंगे, ना हम बोनस देंगे और ना ही हम रेम्यूनरेशन देंगे। सेम वे अगर डीड नहीं है तो इंटरेस्ट ऑन लोन पे कितना मिलने वाला है? सिक्स परसेंट पर एनम। अगर partnership डीड नहीं है तो बाय डिफॉल्ट पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन लोन पे सिक्स परसेंट ही मिलेगा, ना उससे ज्यादा ना उससे कम, बाय डिफॉल्ट सिक्स परसेंट। अगर आपको ज्यादा चाहिए तो भैया इस डीड में मेंशन करवाओ, अगर आपने इस डीड में मेंशन नहीं करवाया तो छह टका ही मिलेगा। एंड लास्ट वन, अगर डीड नहीं है तो नो एडमिशन इज अलाउड, आप किसी भी पार्टनर को बीस साल में एडमिट कर सकते नहीं हो। ये पांच बाय डिफॉल्ट प्रोविजंस होते हैं अगर आपकी partnership डीड साइलेंट है तो। अगर डीड नहीं है तो ये प्रोविजन लागू होंगे, अगर डीड है तो आपको ये डीड को ही मानना पड़ेगा हमेशा। मतलब अगर डीड में लिखा हुआ है कि प्रॉफिट एंड लॉस थ्री परसेंट है सॉरी थ्री परसेंट क्या मतलब थर्टी परसेंट ईच है। तीन Partners या चार Partners है तो डीड में लिखा हुआ है कि पहले का थर्टी परसेंट है, दूसरे का फोर्टी परसेंट है, तीसरे का थर्टी परसेंट है। अगर डीड में मेंशन्ड है तो ये रहेगा, बट अगर डीड में मेंशन्ड नहीं है तो इक्वल रहेगा। अगर डीड में मेंशन्ड है कि भैया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपको टेन परसेंट पर एनम देना है तो चुपचाप दे दो, बट अगर डीड में मेंशन्ड नहीं है तो नहीं मिलेगा। अगर डीड में मेंशन्ड है कि पार्टनर को सैलरी देना है दस हजार पर मंथ तो चुपचाप दे दो, बट अगर डीड में मेंशन्ड नहीं है तो नहीं मिलेगा। आ रही है बात समझ में? चलिए दो मिनट लेके आप लोग सभी कॉपी करेंगे, फटाफट इतना कॉपी करो।